पवन सिंह डिंपल सिंह को सबके सामने कहते हैं कि नजायज साली हऊ, तो कल्लू को कहते हैं कि कार्यशाला आजकल कहां बाड़े। और यह पूरा का पूरा जो छोटा सा वीडियो क्लिप है सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हुआ। मामला दो दिन पहले का है, लेकिन हम आज इसकी पूरी कहानी बताएंगे कि आखिरकार उस रात मंच पर क्या हुआ, क्या मौका था और डिंपल सिंह ने क्यों पवन सिंह को फोन मिलवाया और उसके बाद से पवन सिंह ने ऐसा क्या कहा कि चर्चा चल पड़ी कि पवनवा तो दारू पी करके कुछ भी बोल देता है। और दारू पीकर ही पवन सिंह ने क्या वाकई में कल्लू को और डिंपल सिंह को नाजायज साली और साला बता दिया। अब इस पर हम आगे बातचीत करेंगे, चर्चा करेंगे। हो सकता है कि वीडियो आपने भी देखा होगा कि खुलेआम मंच पर डिंपल सिंह कल्लू पवन सिंह से फोन पर बातचीत करते हैं, सामने हजारों की भीड़ होती है और पवन सिंह वहीं पर गाली देने लगते हैं। और यही कहानी आपको हम आगे बताएंगे, बताएंगे कि आखिरकार क्या हुआ। बाकी अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। डिंपल सिंह वैसे भी आजकल सुर्खियों में बनी हुई है और उसी डिंपल सिंह की भाई का शादी समारोह का मौका था। वहां पर डिंपल सिंह के भाई का शायद तिलक था या कोई फैमिली फंक्शन था। वहां पर तमाम भोजपुरी के सितारे पहुंचे थे। पवन सिंह को भी वहां पर पहुंचना था, लेकिन पवन सिंह वहां पर पहुंच नहीं पाए, किसी कारणवश वे वहां पर नहीं जा सके। अब मंच पर जब कल्लू आते हैं, डिंपल सिंह वहां पर रहती हैं और वहां पर तमाम अभिनेता और गायक रहते हैं, तब अचानक पवन सिंह को फोन मिलाया जाता है। पवन सिंह अब कहाँ रहते हैं इसके बारे में हमें नहीं पता, लेकिन पवन सिंह फोन पर बाकायदा बातचीत करते हैं। शायद उनको नहीं पता होता है कि हमारे फोन को सब लोग सुन रहे हैं। और वहां पर मंच पर ही पवन जैसे ही कल्लू को देखते हैं तब शाला शब्द से उनको संबोधित करते हैं। कल्लू वहां पर हंसकर प्रणाम कहते हैं और कहते हैं कि भैया सब लोग सुनता, मतलब वो बताने की कोशिश करते हैं कि सब कोई सुन रहा है, कुछ ऐसा वैसा मत बोलिए। पवन सिंह फोन पर बोलते हैं तब लोग कह रहे हैं कि उनका आवाज फंस रहा था, फंस रहा था मतलब कि वो ठीक से नहीं बोल पा रहे थे, जिसके कारण लोग कह रहे हैं कि वो नशे में थे, उन्होंने शराब पी थी। अब पवन ने शराब पी थी नहीं पी थी वो अलग अलग का विषय है, लेकिन पवन सिंह कल्लू को मंच पर गाली देते हैं, यह सबको पता चल गया। इसके बाद बारी डिंपल सिंह की आती है। डिंपल सिंह कहती हैं कि हम नाराज हैं क्योंकि आप भाई का जो फंक्शन था उसमें नहीं पहुंची। पवन सिंह कहते हैं कि ठीक बात, कोनो बात ना, तू नाजायज साली हो। अब यहां पर नाजायज साली वाला जो शब्द था उसको लेकर हंगामा मचा कि भाई पवन सिंह इतने बदतमीज हैं कि उनको बात करने का हुनर नहीं है, उनको पता नहीं है कि कब क्या बोलना है, कब कितने लोग क्या सुन रहे हैं और कब अपने मुंह से कौन सी बात निकालनी है।
एक बार खेसारी ने कहा था कि बस गाना गाने में ठीक है, बाकी जब मुंह खोलता है तो केवल बकवास ही करता है। और इसके बाद फिर चर्चा चल पड़ी कि वाकई में पवन बस गाना ठीक गाते हैं, लेकिन कहीं बात करना हो तो वो बात ठीक नहीं करते हैं। कहा गया कि पवन सिंह ने शराब के नशे में कल्लू को गाली दे दी, डिंपल सिंह को गाली दे दी। डिंपल सिंह बाकायदा पवन को कहती भी है कि चुप रहा, मतलब कि वो चुप रहने के लिए कहती हैं, लेकिन पवन यह सब कुछ बोलते रहते हैं। अब पूरी की पूरी कहानी दो दिन लगभग पहले की है। उस दिन रात को तमाम सितारे डिंपल सिंह के यहाँ पहुंचे थे। डिंपल सिंह बलिया की हैं, बलिया में सितारों का जमावड़ा हुआ था। वहां पर पवन सिंह भी आने वाले थे, लेकिन पवन सिंह कहीं व्यस्त हो गए तो पवन सिंह नहीं आ सके। और इसी बात पर वहां पर फोन पर बातचीत होती है कि डिंपल सिंह तो नाराज हैं कि पवन सिंह नहीं आए, और इसी बात पर पवन कहते हैं नाजायज साली। फिलहाल पवन सिंह ने दारू पी थी नहीं पी थी यह तो हमें नहीं पता, लेकिन इसके पहले भी पवन सिंह शराब के नशे में मंच पर दिख जाता है कि वो शराब के नशे में है। उसके बावजूद वो इतना सब कुछ बोल चुके हैं कि इस बार जब उन्होंने डिंपल सिंह को नजायज साली, कल्लू को साला यह सब कुछ बोला, तब लोग कहने लगे कि पवन दारू पीकर कुछ भी बोलता है, कुछ भी अनाप शनाप पवन सिंह बोलते रहते हैं। और इसी बात का जो स्टेज शो पर छोटा सा जो, जो क्लिप है वो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ और उसके बाद लोग कहने लगे कि देखिए बात करने का सहूर भी इस आदमी को नहीं है जो अपने आप को पावर स्टार और सुपर स्टार कहता है। फिलहाल स्टेज शो की पूरी कहानी हमने आपको बताई, बताया कि आखिरकार मौका क्या था, क्यों पवन सिंह को फोन किया गया और डिंपल सिंह के घर पे कौन सा फंक्शन था कि वहां पर पवन नहीं पहुंच सके, और उसके बाद से ही सारी बात शुरू हुई। फिलहाल आपकी प्रतिक्रिया का हमें इंतजार रहेगा। कमेंट बॉक्स में आप लिखकर बताइएगा कि आप क्या सोचते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा। Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए, YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।